नमस्कार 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 दोस्तों, मैं Niklesh Jain Hindi ChessBase India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, कल F T X crypto cup का पहला राउंड खेला गया। भारत के Praggnanandhaa सीधे ओलंपियाड से जो है पहुंच गए मियामी। आमने सामने बैठ के टूर्नामेंट खेला जा रहा है, लेकिन ई स्पोर्ट्स की तरह खेला जा रहा है, मतलब कंप्यूटर पर मैच खेला जा रहा है, ऑनलाइन खेला जा रहा है। Praggnanandhaa जो कि जिन्होंने बेहद शानदार प्रदर्शन किया ओलंपियाड में, ब्रॉन्ज मेडल भी हासिल किया तीसरे बोर्ड पर, कमाल के आत्मविश्वास से भरे हुए हैं और ऑनलाइन शतरंज में तो फिलहाल वो महारत हासिल करते चले जा रहे हैं। और यहाँ पर आप उनको कह सकते हो कि कल जिस अंदाज में उन्होंने Alireza फिरौजा को पराजित किया, विश्व के नंबर चार खिलाड़ी को, उससे साफ हो जाता है कि Praggnanandhaa का फ्यूचर जो है वो बहुत ही ब्राइट होने वाला है। आने वाला एक साल जो है खिलाड़ी सत्ताईस सौ पचास के आसपास भी पहुंच जाए तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। तो आइए देखते हैं किस अंदाज में पराजित किया। वैसे आपको बता दें कि ओवरऑल जो स्कोर रहा, मतलब चार राउंड चार रैपिड होते हैं, आपको पता है चैम्पियन चैस टूर के कोई भी टूर्नामेंट में, तो चार जो मुकाबले हुए उसमें ढाई डेढ़ से Praggnanandhaa जीते, पहला मैच जीते, तीसरा मैच जीते, दूसरा हार गए थे और लास्ट मैच ड्रॉ करके ढाई डेढ़ से जो है उन्होंने पहला दिन अपने नाम कर लिया। पहले दिन और कौन कौन जीता? कार्लसन ने अनीश गिरी को हराया, डूडा ने यहाँ पर ले, ले नीमन हंस को हराया और लेवन अरोनियन ने ले कॉमलिंग को हराया। तो ये लोग जो है तीन तीन पॉइंट पे रहे, क्योंकि इन लोग जो है चार मैचों की सीरीज जो थी एक प्रकार से कह सकते हैं उसको जीतने में कामयाब रहे। तो आइए बात करते हैं Praggnanandhaa के उस मुकाबले को जिसको देख के आपको लगेगा कि क्या ये खिलाड़ी अब जो है वो धीरे धीरे जिसको आप बोल सकते हैं ना एक्यूरेसी की तरफ बढ़ रहा है, जैसे कि कोई मशीन खेलती हो ऐसा लगता है कहीं कहीं पे। तो आइए देखते हैं इस मुकाबले को। और Praggnanandhaa जो है ई फोर से शुरुआत की, सफ़ेद मोहरों से खेल रहे थे, E four E five, knight F three, knight C six, bishop B five यहाँ पर हुआ, नाइट एफ सिक्स, कासल और knight into E four. Berlin यहाँ पर आप देख सकते हैं डिफेंस खेला गया। नाउ यहाँ पर जैसे डी फोर एक लाइन थी, Praggnanandhaa ने चूज़ किया rook E one, knight D six, ये सब लाइन है, knight into E five, bishop E seven, bishop F one, ये सब लाइन है आप देख सकते हो। और यहाँ पर knight into E five, rook into E five, बहुत मुकाबले काफ़ी खेले गए हैं। नाउ यहाँ पर ब्लैक कैसल करता है और वाइट जो है यहाँ पर खेलता है यहाँ पर नाइट सी थ्री। यहाँ पे भी एक ऑप्शन आता है डी फोर चलने का, बट Praggnanandhaa जो है वो सेकेंड ऑप्शन की तरफ जाते हैं और नाइट सी थ्री खेलते हैं। नाउ यहाँ पर खेलते हैं Alireza knight E eight, knight D five. Idea इस नाइट को जो है जितनी जल्दी उस बिशप से जो है एक्सचेंज कर लेने का है, लेकिन बिशप हटता है और आपको फोर्स करता है पीछे जाने के लिए। Rook E one, now C six, so knight E three. अब ये जो नाइट है देखिए इसको एफ फाइव का स्क्वायर मिल रहा है। बिशप ई सेवन वापस हटते हैं ताकि इसको डी फाइव खेला जा सके। यहाँ पे भी सी फोर करके एक लाइन है जो डी फाइव को स्टॉप करती है, बट Praggnanandhaa जाते हैं knight F five more direct. और अब यहाँ पर जो आ, क्या बोलते हैं कि Alireza है वो इस बिशप को नाइट से बिल्कुल एक्सचेंज नहीं करना चाहते, वो बिशप से बिशप को एक्सचेंज करना चाहते हैं और बिशप जी फाइव आ जाते हैं। यहाँ पे भी डी फोर एक लाइन है, बट Praggnanandhaa अभी पॉन्स को ऊपर ले जाने से, एक्सचेंज करने से बचते हैं और वो खेलते हैं D three. Okay, now black को मिल जाता है डी फाइव Alireza को, और अब यहाँ पे Praggnanandhaa खेलते हैं bishop into G five, bishop into G five. अच्छा, मैं आपको बता दूं कि इस पोजीशन के बाद जब डी थ्री डी फाइव खेला गया है, ऑलरेडी पोजीशन जो है वो नई हो चुकी है, मतलब इससे पहले इस लाइन पर कोई मैच नहीं खेला गया है। सो बिशप इंटू यहाँ पर, अच्छा okay, sorry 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 sorry, यहाँ तक खेला गया है। यहाँ पे क्वीन एफ थ्री जो है नॉर्मली खेला गया है, अली फाबियानो करुआना और सेंटोस के बीच मुकाबला हुआ है 2022 में, उसमें इस पोजीशन पे क्वीन एफ थ्री खेला गया। यहाँ पे बिशप इंटू जी फाइव जो खेला Praggnanandhaa ने, ये नॉवेल्टी है, मतलब ये इससे पहले नहीं खेला गया। क्वीन इंटू जी फाइव, और अब यहाँ पे Praggnanandhaa देते हैं knight E seven check, king H eight, knight into C eight, rook into C eight. अब ये ओपनिंग का फेज जो है यहाँ से निकल गया। अब जरा हम पोजीशन को ध्यान से देखें तो ब्लैक का नाइट अंदर है, बट जल्दी से एफ सिक्स से बाहर आ रहा है। वाइट का पोजीशन स्ट्रक्चर ठीक है, बट वाइट को अभी ये देखना है कि ये जो बिशप है ये गेम में कैसे आएगा। तो यहाँ के बाद आप Praggnanandhaa के गेम का स्टैंडर्ड देखिएगा। सबसे पहले Praggnanandhaa खेलते हैं सी फोर। अभी आइडिया क्या है कि अगर आप मारते हो D C four, D C four, बाद में Praggnanandhaa का जो बिशप है उसमें जान जो है वो आ जाएगी। ओके, तो उन्होंने खेला सी फोर, Alireza ने स्टैंडर्ड खेला, अपने पीस को बाहर निकाला नाइट एफ सिक्स। और अब यहाँ पर Praggnanandhaa खेलते हैं क्वीन बी थ्री। अभी क्या कर रहे हैं Praggnanandhaa, बी सेवन पर अटैक कर रहे हैं और आप बचा सकते हो बी सिक्स करके, रुक बी एट करके, बट यहाँ पर Alireza थोड़ा सा स्लिप हो जाते हैं। Alireza यहाँ पे एक ट्रिक का इस्तेमाल करते हैं और खेलते हैं क्वीन एफ फोर। अब ट्रिक ये है कि अगर आपने क्वीन इंटू बी सेवन मारा तो नाइट जी फोर के बाद मात जो है वो बचेगी नहीं, और आप देख सकते हो इस तरीके से मात हो जाएगी। तो जी थ्री किया पहले ही Praggnanandhaa ने, पहले बोला कि आप पहले ही वजीर हटा लीजिए, तो अब पॉन को ही बचाना था तो क्वीन सी सेवन गया Alireza. तो जो क्वीन जो किंग साइड पर था वो सडनली से जो है वो वापस चला गया, क्योंकि वो ट्रिक की वजह से जो Praggnanandhaa ने सही चाल खेल दी। ओके, अब Praggnanandhaa की अगली जो चाल थी वो बहुत ही इंपॉर्टेंट थी, उन्होंने खेला क्वीन ए थ्री। अभी आइडिया क्या है कि बी फोर आ रहा है और ए सेवन मर रहा है, ठीक है, और इस पर्टिकुलर पोजीशन पर यहां पर पर्टिकुलरली जो है Alireza ने खेला सी फाइव। अब यहां पे शायद वो डी इंटू सी फोर मार सकते थे और वो यहां पर आप कह सकते हो Praggnanandhaa के ट्रैप में फंस गए, सी फाइव खेला। अब सी फाइव से क्या हुआ, सबसे पहले जो है इन्होंने मार दिया C into D five, knight into D five, और अब आता है रुक के सी वन। अब प्रॉब्लम यह है कि ये पॉन पे अटैक आ रहा है डी फोर करके, तो यहाँ पे फिर से Alireza से गलती होती है। यहाँ पे Alireza खेलते हैं क्वीन बी सिक्स और जैसे ही वो क्वीन बी सिक्स खेलते हैं नेक्स्ट मूव आती है रुक ई फाइव। लगता है नाइट मर रहा है, नाइट को बचाते हैं, नाइट बी फोर, बट यहाँ थी Praggnanandhaa की सबसे बेहतरीन चाल, डी फोर आती है बोर्ड पर। अब प्रॉब्लम यह है कि अगर सी डी फोर मारेंगे तो रुक बी फाइव के बाद नाइट मर जाएगा और यहाँ पर उनको नाइट सी सिक्स वापस जाना पड़ा और Praggnanandhaa ने पॉन बहुत ही खूबसूरती से मार लिया। और उसके बाद पूरे मैच में उन्होंने जैसे रुक सी डी एट आए तो डी फाइव किया, नाइट को हटना पड़ा E five, now queen C three, knight पे एक और अटैक, रुक एफ ई एट आता है तो पहले एच थ्री किया, काउंटर प्ले वगैरह रोका, queen D six, so bishop G two, अब बिशप को भी इंप्रूव कर लिया, पॉन अप थे, सब कुछ बढ़िया। और इसके बाद मतलब कोई मौका वो दे ही नहीं रहे थे Alireza को क्रिएट करने का। Alireza ने एच फाइव खेला कि भाई कुछ करते हैं, सो नाउ रुक सी सेवन, अभी बी सेवन मर रहा है, सो रुक बी एट से बचाया, सो now queen A three बोले एक्सचेंज कर लो क्योंकि एंडगेम बेटर है फिर। सो, उन्होंने किया यहाँ पर queen B six, now D six, उन्होंने खेला क्वीन डी फोर Alireza ने, सो now queen C five, एक बार फिर ऑफर किया, मारना है मार लो, एंडगेम खेल लो। Alireza ने क्वीन बी टू मारा, सो नाउ एफ फोर, और अभी एच फाइव का जो पॉन था वो प्रॉब्लम में थे, था, queen into H five, king G eight और नाउ बिशप डी फाइव, मतलब एक के बाद बेहतरीन चालें आती जा रही थी। एक के बाद अभी क्वीन जी सिक्स का भी थ्रेट है, हालांकि रुक एफ एट के बाद अभी क्वीन जी सिक्स आप मार नहीं सकते क्योंकि क्वीन डी फोर आ रहा है। तो वहां पर उन्होंने पहले खेल दिया किंग एच वन, अब क्वीन इंटू जी सिक्स आने लग गया, क्वीन एफ सिक्स गए बचाने के लिए, सो नाउ डी सेवन, अभी रुक सी एट का थ्रेट शुरू हो गया, क्वीन डी सिक्स खेला ताकि उन्होंने डी सेवन के पॉन पर अटैक करें एक बार। खैर बिशप, पहले तो बिशप ई फोर हटाया एंड जैसे ही रुके डी एट आता है क्वीन एफ फाइव खेल दिया। यहाँ पे क्वीन ए थ्री आए, so now king H two allow किया, queen into A two, rook C two, queen जैसे ही हटता है, बताओ कैसे ख़त्म करोगे आप लोग, एच फोर और अभी एच फाइव आ रहा है, मात लगी हुई है और यहाँ पर रिज़ाइन करना पड़ गया Alireza फिरौजा को। तो बेहद ही शानदार जीत ये हासिल की Praggnanandhaa ने। खासतौर पे मुझे लगता है कि सी फोर के बाद से जो उन्होंने स्ट्राइक करना शुरू किया पोजीशन में, Alireza कहीं पे भी नज़र नहीं आए और ख़ासतौर पे ये रुक ई फाइव और डी फोर कमाल की चालें थी और फिनिश तो खैर अच्छा था ही, वरना कि मैच नहीं तो जीतते कैसे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा, पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए ChessBase India, ChessBase India के लिए मैं Niklesh Jain, जय हिंद दोस्तों।